हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करने चल रहे हैं मुगल जागीरदारी व्यवस्था के ऊपर। मुगलों के समय में जागीरदारी व्यवस्था क्या थी, जागीरदारी कितने तरह की होती थी और जागीर किसको किस कार्य के लिए दी जाती थी, इन सारे पहलुओं पर चर्चा करते हैं। जागीरदारी जो शब्द है यह दो शब्द से बना हुआ है, जागीर प्लस दार, जिसको जागीर दी जाए। जागीर मीन्स भूमि का क्षेत्र। जागीर का अर्थ होता है कि कोई भूमि का क्षेत्र किसी को दी जाए। तो भूमि का क्षेत्र किस लिए दिया जाता था? सेवा के बदले। मुगलों के समय में, मुगल काल में जागीरदारी प्रथा की शुरुआत करने वाला था अकबर। अकबर ने जागीर मतलब भूक्षेत्र देकर सेवा, सेवा के बदले उसने भूक्षेत्र दिया। मुगल काल में जो मनसबदार थे या जो बड़े पदाधिकारी थे, ऐसे सरकारी पदाधिकारी, इनका वेतन ऐसे भूक्षेत्र के रूप में दिया जाता था जिसकी जमादामी उनके वेतन के बराबर हो। मतलब जो वेतन दिया जाता था वो नकद नहीं दिया जाता था, वेतन के बदले इतना बड़ा क्षेत्र दिया जाता था जिससे प्राप्त राजस्व उनके वेतन के बराबर हो जाए। जमादामी का मतलब है ऐसी भूमि जिसका अनुमानित लगान उसके वेतन के बराबर हो। ओके, जमादामी मतलब अनुमानित लगान को कहते हैं। तो इतना बड़ा क्षेत्र दिया जाता था जिससे कि उनका वेतन की भरपाई हो जाए। जमादामी में केवल राजस्व शामिल नहीं था, जमादामी में दो चीजें शामिल होती थी। एक तो हासिल, हासिल का मतलब जो वास्तविक लगान, वास्तविक वसूली लगान। दूसरा एक और चीज शामिल होता था जो उपहार आदि या नजराना, जो नजराना या उपहार किसानों से मिलता था सामंत को, वो भी शामिल होता था। तो वो क्षेत्र जिसमें जिसकी आय और नजराना दोनों मिलाकर के उसके वेतन के बराबर हो जाए, उतना बड़ा क्षेत्र किसी सामंत को दे दिया जाता था और इस प्रकार उसके वेतन की भरपाई हो जाती थी, तो उसको जागीर कहते थे। ओके, एक प्रकार से कहा जाए तो दिल्ली सल्तनत की जो इक्ता व्यवस्था थी उसका ही एक परिवर्तित रूप जागीरदारी व्यवस्था मुगलों के समय में देखने में मिलता है। ओके, तो जागीरदारी व्यवस्था के अंतर्गत जागीर किस प्रकार की होती थी, जागीर किसको किस कार्य के लिए दी जाती थी। अभी आपने देखा कि जागीरदारी व्यवस्था सेवा के बदले दी जाती थी। अब जागीरदारी के प्रकार, जागीरदारी के प्रकार कौन-कौन थे? जागीरदारी कई तरह की होती थी और उनको अलग-अलग कार्य के लिए दिया जाता था। पहली जागीरदारी जिसको कहते थे तनख्वाह जागीर, दूसरी वतन जागीर, मसरत जागीर, अलतमगा जागीर, पैवाकी जागीर, इनाम या मदद ए मास। ये छह प्रकार की जागीर थी। मुगलों के समय में जो जागीर वेतन के बदले दी जाती थी वो तनख्वाह जागीर कहलाती थी। वेतन के बदले दी जाने वाली जागीर किसी सामंत को, मनसबदार को, किसी सैनिक पदाधिकारी को जो जागीर दी जाती थी वेतन के बदले, वो तनख्वाह जागीर होती थी। और इस प्रकार की जो जागीर होती थी वो हस्तांतरणीय होती थी, उसका ट्रांसफर हो सकता था।
ऐसी जागीर प्रायः तीन से चार वर्ष के बाद उसको ट्रांसफर कर दिया जाता था। वो जागीर हमेशा के लिए नहीं होती थी। ये जागीर पैतृक भी नहीं होती थी, ध्यान रहिए। ये जागीर किसी भी मुगल पदाधिकारी को उसके सेवा के बदले दी जाती थी। तो जब तक वो सेवा में रहता था तब तक ये जागीर उसे प्राप्त होती थी। यदि वो सेवा में नहीं रहता था तो ये जागीर फिर से राजकीय संपत्ति हो जाती थी। और तीन से चार वर्ष के बीच ऐसी जागीर का हस्तांतरण हमेशा होता रहता था। किसी ए व्यक्ति को अगर मान लो आगरा के पास जागीर है तो तीन चार साल के बाद उसको हो सकता है बंगाल में या उड़ीसा में या किसी अन्य मुगल क्षेत्र में जागीर दी जा सकती थी। ओके, वतन जागीर, वतन जागीर जो होती थी वो वंशानुगत थी और गैर हस्तांतरणीय थी। इस जागीर का ट्रांसफर नहीं होता था। जिस सामंत को ये जागीर दी जाती थी पैतृक जागीर होती थी उसके पास, हमेशा के लिए उसको दी जाती थी। ओके, और ऐसी जागीर प्रायः ऐसे राजा या जमींदार को दी जाती थी जो बहुत प्रभावशाली होते थे और उनके प्रभुत्व वाले क्षेत्र में ही, ही दी जाती थी। किसी राजा या किसी जमींदार को जिसने कि मुगलों के लिए कुछ विशिष्ट सेवा किया हो, तो ऐसे प्रभावशाली राजा या जमींदार को उसके प्रभुत्व वाले क्षेत्र के पास ही जो जागीर दी जाती थी ये वतन जागीर कहलाती थी। इस जागीर का हस्तांतरण नहीं हो सकता था और ये जागीर उसकी पैतृक जागीर के रूप में वंशानुगत रहती थी। मतलब वो सामंत के ना रहने के बाद भी वो जागीर राजकीय संपत्ति में नहीं ली जाती थी। मसरत जागीर, ये जागीर कुछ शर्तों के अनुसार पर दी जाती थी। शर्तों के साथ दी जाने वाली जागीर कुछ कंडीशंस होती थी, उन शर्तों को जागीरदार को पूरा करना होता था। मसलन सेवा देना है या किसी विशेष प्रकार का योगदान देना है राज्य के समृद्धि के लिए, भाषा के लिए। अलतमगा जागीर, ये तीन जागीर ये अकबर के समय में चालू हो गई थी। अलतमगा जागीर जो है इसको जहांगीर के समय में चालू किया गया। अलतमगा जागीर ये जहांगीर के समय चालू की गई और प्रायः जो मुस्लिम पदाधिकारी थे उनके जन्मस्थान के पास ही ये जागीर दी जाती थी। अलतमगा जागीर भी वंशानुगत जागीर थी। ये मुस्लिम पदाधिकारियों को दी जाती थी और प्रायः जो उनका निवास स्थान होता था, जन्मस्थान होता था, वहीं पर इस प्रकार की जागीर उनको दी जाती थी। पैवा की जागीर, पैवा की जागीर एक ऐसी जागीर थी जो किसी पूर्व मनसबदार से दंड स्वरूप छीनी गई जागीर थी और उसको किसी को दिया ना गया हो। मान लो कोई परगना है जो किसी सामंत को जागीर के रूप में दिया गया था, मसलन बयाना, बयाना एक परगना है जो किसी सामंत को दिया गया था, छीन लिया गया और अभी उसे किसी को दिया नहीं गया, तो उस परगने की, उस जागीर की देखरेख कौन करेगा? उसकी देखरेख करेंगे सरकारी कर्मचारी, शाही कर्मचारी। तो ऐसी जागीर जो किसी पूर्व मनसबदार से छीनी गई हो और किसी को दी ना गई हो, ऐसी जागीर को पायवा की जागीर। एक प्रकार से ये सुरक्षित जागीर होती थी, ये किसी को दी गई हुई जागीर नहीं थी। इस जागीर की देखरेख शाही कर्मचारी करते थे। ओके, तो ऐसी जागीर पायवा की जागीर। मदद मास या इनाम, मुगल काल में जो बहुत प्रभावशाली लोग होते थे, कोई बहुत विद्वान है, कोई धार्मिक व्यक्ति है, कोई लेखक है, कोई ऐसा सम्मानित संत या फकीर हैं, तो ऐसे लोगों को अनाथ, विद्वान, धार्मिक व्यक्ति, ऐसे लोगों को इनाम के रूप में या मदद के रूप में जो जागीर दी जाती थी उसको इनाम या मदद मास कहते थे। और ऐसी जागीर के बदले उसे किसी भी प्रकार की सेवा नहीं देनी होती थी। ये बिना किसी उत्तरदायित्व के, इनका कोई उत्तरदायित्व नहीं होता था, बिना किसी उत्तरदायित्व के ये जागीर दी जाती थी। जो दूसरी जागीर आपने देखा, तनख्वाह जागीर, वतन जागीर, इन जागीरों में तो जागीरदार को मुगल दरबार की सेवा देनी होती थी, लेकिन इनाम या मदद, मदद मास जो जागीर थी, इसके बदले उनको किसी प्रकार की सेवा नहीं देनी होती थी। बादशाह प्रसन्न होकर के ऐसे व्यक्तियों की मदद के तौर पर ऐसी जागीर दी जाती थी और ये जागीर उनके जीवन काल तक उन्हीं के पास रहती थी। ये आजीवन, आजीवन प्राप्त व्यक्ति के पास रहती थी। इस चीज को ध्यान से समझिएगा। राजा ने जागीर जिसको दी थी, यह जागीर उस व्यक्ति के पास ही रहती थी। तनख्वाह जागीर का ट्रांसफर हो जाता था, लेकिन इस जागीर को वापस नहीं लिया जाता था, ये उसी के पास रहती थी और उसका राजस्व वो वसूल करता था। ये बात समझ में आ गई? पांच प्रकार की जागीर है। जिस व्यक्ति को जागीर मिलती थी उसे जागीरदार कहते थे, और ये जो जागीरदार होते थे, जागीरदार को उस जागीर से राजस्व वसूल करने का अधिकार होता था, राजस्व वसूली का अधिकार। दूसरा, राजस्व निर्धारित करने का अधिकार। दूसरा, राजस्व का निर्धारण और राजस्व की वसूली। जागीरदार अपनी जागीर पर लगान निर्धारित करता था, उसकी वसूली करता था, और इस कार्य में उसकी सहायता दो वंशानुगत अधिकारी करते थे, जिनको कानूनगो और चौधरी के नाम से जानते थे। कानूनगो और चौधरी ये ग्रामीण क्षेत्र में वंशानुगत अधिकारी होते थे, ये राजस्व वसूली में सहायता करते थे। ओके, तो इस प्रकार जागीरदार अपनी प्राप्त जागीर से वो राजस्व वसूल करके अपने वेतन के बराबर भरपाई कर लेता था और उससे अपना खर्च वो चलाते थे। क्लियर? जागीरदारी व्यवस्था में ये ध्यान रहे, प्राप्त जागीर पर जागीरदार को प्रशासनिक अधिकार नहीं थे। इक्ता व्यवस्था में प्रशासनिक अधिकार भी था, ये अंतर था। केवल राजस्व संबंधी अधिकार थे, राजस्व संबंधी अधिकार जागीरदार का होता था, प्रशासनिक अधिकार नहीं। तो जागीर का प्रशासन कौन चलाता था? जागीर का प्रशासन फौजदार चलाते थे, ये ध्यान रहे। जागीर में यदि कानून व्यवस्था की कोई समस्या आती थी तो उस कानून व्यवस्था की समस्या को सुलझाने के लिए फौजदार होते थे, वो उस व्यवस्था को देखते थे। जागीरदार का काम केवल भू राजस्व वसूल करके अपने वेतन की भरपाई कर लेना था।
ये बात क्लियर हो गई। अब जहांगीर के समय एक विशेष विभाग बनाया गया जो जागीरदारों के कार्यों के ऊपर देखरेख करता था, इसका ध्यान रखता था और इसका विवरण भी सम्राट को देता था। एक अलग से डिपार्टमेंट बनाया गया, एक एजेंसी जिसको कहते हैं साबनिह निगार। ये एजेंसी थी जो जागीरदार के कार्यों के ऊपर नियंत्रण रखती थी। तो ये जागीरदारी व्यवस्था इस प्रकार संचालित होती थी और जो मनसबदार थे, बड़े सैनिक पदाधिकारी थे, उनका वेतन जागीर के माध्यम से चुकता कर दिया जाता था। मुगलों के समय जो साम्राज्य था वो मुख्य रूप से तीन भागों में बटा हुआ था भू राजस्व की दृष्टि से। एक तो जागीरदारी क्षेत्र जो मनसबदारों को, पदाधिकारियों को जागीर देने के काम में लिया गया था। दूसरा खालसा क्षेत्र, खालिसा भूमि। खालिसा भूमि वो थी जिस भूमि पर लगान की वसूली और उसकी कृषि उपज सीधे सम्राट को जाती थी, बादशाह के खजाने में उसकी आ जाती थी और सरकारी कर्मचारियों के द्वारा उसकी वसूली होती थी। सरकारी कर्मचारी इसका लगान वसूल करते थे, सरकारी कर्मचारियों के द्वारा होता था और ये राजकीय कोष में इसकी आ जाती थी। तीसरा वो क्षेत्र था जो जमींदारों को दिया गया था, जिसकी वसूली जमींदार करते थे। तो जो भू राजस्व था जमींदारों के द्वारा वसूला जाता था, सरकारी कर्मचारियों के द्वारा खालसा भूमि से वसूला जाता था और ऐसा क्षेत्र जो भू राजस्व के रूप में, वेतन के रूप में दे दिया जाता था, वो जागीरदारी व्यवस्था के रूप में जानते हैं। तो मित्रों, ये सारी व्यवस्था आपने देखी। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी प्रतिक्रिया भी देंगे। चैनल को लाइक तथा सब्सक्राइब भी करते रहें। धन्यवाद।